हेलो गाइज वालकम बैक तो माई चैनल तो गाइज यह हमाई डॉल ड्रेम हाउस का पार्ट टू है अगर आपने पार्ट वन अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके देख लीजी तो गाइज पार्ट टू में हम आपको दिखाने वाले हैं अ अब मैं स्टार्ट करती हूँ आपको टूर कराना तो गाइज यहां पर हमने बालकनी है एंड यहां दू डॉर एंड विंडोस एंड यहां पर यह बहुत अच्छा लग रहा है इस बालकनी में भार आकर हवार ले सकते हैं यह डॉल रूम में से निकलता है तो यह ब्रूम मैं आपको दिखाती हूँ देखी किती अच्छी लग रही है यह ब्रूम यह रियल वर्ट करती है इनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है आप लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं तो चलिए अब हम अपने डॉर से अंदर चले जाते हैं तो गाइस में रूम मे आपकर में अब देखते हूँ यहाँ पर है एक बैड जिस पर केन सोया हुआ है ओके तो चलिए मैं इस उठा ही देती हूँ Can Can उच जाओ Can Wake up हाँ हाँ क्राहु ओफ़ो अफा उठ जाओ तुम यहां पर अराम से सो रहे हो और यहां पर यह देखो चैल साने क्या मेरी Makeup Guide का क्या हाल बना रखा है यह देखो किस तरीके से मेरी Makeup Guide का क्या है खूआ देखा है बिल्कु तो क्या हुआ मैं बच्ची ही द देता हूं औहां चलो ठीक है तुम्हें काम करो नीचे चले जाओ दोनों कि मैं यहां पर टूर करा रहे हूं अपने ड्रेम हां उसका और चाह ठीक है चला जाता हूं ओके चलो वो तो चले ही गई यह देखें आपर उपर हमने स्लीप लिखा हुआ है और स्वीट ड्रेम लिखा हुआ है यहां पर एक बैड है जो बहुत अच्छा लग रहा है और यहां पर आराम से भी सो सकते हैं यह बिल्कुल मेरे साइज का है जिस पर हम आराम से सो सकते हैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डे रखी है तो यह लेकिन वहां पर यह इस टाइप में नहीं है यह चैन शे थोड़ा सा बड़ आप इस चेप में बना सकते हैं यह पिल्लो भी बहुत अच्छे लगी रहे हैं अगर आपको पिल्लो भी बनाने हैं तो मुझे बता लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगे आप फोन भी बना सकते हैं बहुत अच्छे अच्छे फोन बना रखे हैं मैंने तो अब इसे में यह ओपन भी होती हैं इसके अंदर हमने मास्क रख रखे हैं इसके साइड में यह मेकप किट भारी छोड़कर चले गएं तो चल पहले पूरी ओपन कर देती हूं साइडों से भी अब देखें इसके अंदर कित्त अच्छा है यह इसका मीरर कित्त अच्छा लग रहा है और इसमें नेल पैंट भी रखे हुए लिपिस्टिक भी रखे हुए जो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगे आप भी अपन से रखतेंगे बिल्कुल जादा जल्दी नहीं रखने हैं तो मैंने इसे रख दिया है चलिए अब मैं इसके अंदर जो समान रखा हुए उसे भी आपको दिखाई देती हूं तो इसमें से मैं निकाल लेती हूं एक चीज यह देखें यह मैंने बॉक्स कुद बनाया हुए इसके अंदर मैंने एक फैस मास्क रखा हुए और कुछ ग्लासीज भी रखे हुए हैं यह देखें किते अच्छे लग रहा है मेरे उपर यह उपर यह ग्लासीज तो चलिए यहां पर इसमें रखें हुए यह रिंग्स यह बॉक्स भी मैंने खुद ही बनाया हुए हैं यह इसके यह रिंक सब आपने देख लिए हैं आपको में है कि अच्छे लगया हूं कर अच्छे लगया हूं लाइक कर देना और यह नेकलेज भी सभी नेकलेज मैंने खुद बनाया है यह बहुत इजी है और इसकी वीडियो मैंने डाल रखी है तो अगर आपको यह इस पर बेटकर डॉल अपना मेकप कर सकती है इस पर पर्फ्यूम फेर लवली लिपिस्टिक नेल पैंट रखे हूं है और इसमें डॉर्स भी है जिसे हम उपन भी कर सकते हैं इसके उपर हमारा एक कॉम भी रखा हुआ है इसके उपर कि ते अच्छे-च्छे किटी के स्टी अच्छे लग रहे हैं यहां पर इसके नीचे हमारी प्यारी सी अलमारी जिसके अंदर हमने हैर बैंड के पर्स एंड सैंडिल्स रखी है इसके लिंक पी में डिस्क्रिप्टिन में देतूंगे आप हैर्बैन भी बनाने सीख जाएंगे यहां पर एक डौर भी है जियो ओपन करके हम बाथरूम में जा सकते हैं तो चलिए अब हम बाथरूम में चले जाते हैं तो मैं इसे ओपन करके बाथरूम में आ जाती हूं यह लीजिये बाथरूम में सबसे पहले एक पाईदान है तो मैं अराम से बाथरूम में आ गई हू यह बिल्कुल अच्छा है इसे मैं बंद कर देती हूं यह देखिए हम बात्रून में आ चुके हैं तो गाइस चलिए अब हम बात्रून के टूर कराते हैं आपको इसके साइड में एक टावल टंगा हुआ है यह बटन भी है जो कि बहुत ज्यादा अच्छे लग रहे हैं तो सबसे पहले लिए ओपन इसके अंदर हमने क्लोट्स रख रख हैं यह हम चैन्ज कर सकते हैं इसकी साही चीज़ें इसमें इसका टाइमिंग वगेर सब कुछ चैन् कि अच्छा लग रहे हैं इसकी जो टोटी है वह बहुत ज्यादा अच्छी है तो टब के अंदर में बैट जाती हूं यह देखिए मैं टब के अंदर बेट गई हूं और यहां पर टब में हम गरम और ठंड़ पानी भी ले सकते हैं रैट से होट वाटर एंड ग्रिन से कॉल बता दी इंड़ गजा लेकर डाल देती हूं और फी एक समान रखा रहा है और यह हमारा वाश वेशन इहां पर यह देखी किते अच्छे पोस्टर भी लगे हूं हैं यहे देखी किते अच्छे लग रहे हैं मैकशी ठैपन अब आपर टॉएलेट पैपर रखा हुआ है यह है तो मैं उपल फिलिस को पिण कर झा निया पर हमारा बाथ रूंए जहां पर शावर के लिव मुए सकते हैं विभी यह देखे इसके आंदर हम कित्रिफ्ध आराम से जाते हैं इसके अंदर अराम से बेटकर चल साब बाग छुप रही है वो छुपम चुपाई खेल रहे हैं तो इसलिए हो छुपी हुई है इतनी ज्याद है इन्हें भी बात्रूम में छुपने की जंगा मिली एंड यहां पर एक जूना भी तंग रहा है एंड यहां पर सोप भी रखी हुई है जो कि मैं इसे उठा भी सकती हुँ एंड यहां पर आप फाइनली दिखेगा आपको वाश वेसिन जिसके ऊपर एक मीरा है जो कि बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है एंड यहां पर एस वोस कुछ कॉल गेट एंड ब्रॉश रखे हुए हैं एंड इसके अंदर हम बाग वाश इनके अंदर भी हम देख सकते हैं तो यह देखे कोल गेट इंड ब्रॉश मैंने खुद ही बनाए हुए हैं इसके लिग में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और यह फैस वोस्तों मैंने खुद बनाए हुए हैं यहां पर टच करेंगे तो इसमें से हैंड वोस निकल जा हैं तो याइस आपको हम बताना भूल गये कि बाथरों में से हम बालकणी में भी जा सकते हैं जो कि बाथरों में से डौर है तो चलेते हैं लेकिन हम ड़ास्ट पिन तो भूली गए तेखी ये डस्ट पिन है यूज मिंग कर इकता ज्यादा अच्छा लग controlled ऑला है तो चली किता जादा अच्छा लग रहा है बातरूम में डेस्ट बिन तो होना जरूरी ही है तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी बालकनी की तरफ ये देखिए हम आ गए अपनी बालकनी में जिसमें कि टू विंडोज हैं एंड उस पर फ्लॉवर पोट्स रखे हुए हैं यहां पर एक अच्छी लग रही है तो गैज अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इस वीडियो का पार्ट 3 भी आप देख सकें आपको वीडियो का कौन से पार्ट सब ज़्यादा अच्छी लगी ओके बाइबाइब आई